Hello and welcome to gradeup study dot com. तो स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश पटवारी एग्जाम 2016 और इंग्लिश सेक्शन को हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और जितने भी यहाँ पर रूल्स इंप्लीमेंट होंगे उनके बारे में डिस्कस करेंगे और एक्सप्लेन करेंगे कि किस प्रकार से यहाँ पर ये जो रूल है वो इंप्लीमेंट होना था, ठीक है। लेकिन अगर आपको हिमाचल प्रदेश पटवारी एग्जाम की सिस्टमेटिकली वे से और सभी सब्जेक्ट की तैयारी करनी है तो आप हमारे gradeup study plus course को ज्वाइन कर सकते हैं और जो 15 जनवरी से शुरू होने वाला है, ठीक है। तो आपके पास समय है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन का, तो आपको हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, उसके बाद रजिस्टर करना है और उसके बाद gradeup study प्लस में इनरोल हो जाना है। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि हिमाचल प्रदेश पटवारी एग्जाम 2016 में किस प्रकार की इंग्लिश पूछी गई थी। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलेगा पैसेज, ठीक है। 2015 में पैसेज नहीं था, लेकिन इस बार इन्होंने पैसेज डाल दिया हुआ है। चलिए देखते हैं। Man is the architect of his own fate. Fate का मतलब होता है भाग्य, ठीक है। फेट का मतलब होता है भाग्य। जो मैन है वो अपने भाग्य को खुद बनाता है। आर्किटेक्ट का मतलब होता है बनाना, ठीक है। हम अपने भाग्य को खुद बनाएंगे। और आपने कई बार सुना होगा कि वो जो बंदा है ये बड़ा भाग्यशाली है। क्या है? भाग्यशाली। भाग्यशाली मतलब फेटलिस्ट, ठीक है। तो ये वर्ड्स आपको अपने माइंड में बिठाने हैं जो कि आपके काम आएंगे एंटोनिम सिनोनिम्स में, ठीक है। तो फेट का मतलब भाग्य और फेटलिस्ट का मतलब होता है भाग्यशाली। तो कोई आदमी है, मैं हूं, आप हैं, तो हम अपने भाग्य को खुद बनाएंगे। जो हमारा डिसीजन है उन्हीं से तय होगा कि हम किस पॉइंट तक पहुंच सकते हैं अपनी लाइफ में, ठीक है। आगे देखिए, if he makes a proper division of his time, अगर वो अपने समय को प्रॉपर तरीके से बांटेगा, he is sure to prosper in life. Prosper का मतलब होता है समृद्ध, ठीक है, समृद्ध। वो अपनी लाइफ में समृद्ध होगा। समृद्ध का मतलब होता है कि जिसके पास सब कुछ है वो समृद्ध है, ठीक है। आगे, but if he does not, यहाँ पे डज नॉट होना, otherwise he is sure to repent. Repent का मतलब होता है पछतावा।
क्या मतलब होता है? पछतावा, पछतावा, ठीक है। यहां पर श के आगे ये डंडी नहीं आएगी, पछतावा। नहीं तो उसके पास पछतावा करने के अलावा कुछ भी नहीं रहेगा, यानी कि वो पछतावा करेगा, श्योर टू रिपेंट, बाद में वो पछतावा करेगा। अगर उसने अपने समय को सही तरीके से नहीं बांटा तो उसके पास पछतावा के अलावा कुछ भी नहीं बचेगा, ठीक है। आगे लिखा हुआ है to kill time is sinful. Sinful का मतलब होता है पाप। समय को खराब करना, बर्बाद करना, ये एक पाप है, ठीक है। Youth is golden season of life. देखिए अगर हम बात करें एक साल की, ईयर्स, ईयर लिखते हैं इसको, ठीक है। तो एक ईयर को हम चार भागों में बांट सकते हैं, ठीक है। यहां पर पतझड़ का मौसम है, यहां पर गर्मियां हैं, यहां पर बरसातें हैं, यहां पर सर्दियां हैं। उसी प्रकार से ह्यूमन लाइफ के भी सीजन होते हैं, ठीक है। ये आपका है चाइल्ड वाला सीजन, ठीक है, यानी कि जब आप बच्चे थे। फिर ये जो सीजन है अडल्ट हो गए आप 18 साल के ऊपर, ठीक है। उसके बाद लगे थोड़ा थोड़ा सा ढलने, है ना, और यहाँ पर लास्ट में ओम शांति ओम, ठीक है। तो ये जो सीजन है आपका ये वाला, यानी कि 18 साल से लेके 30 साल तक, इसको बोला जाता है गोल्डन सीजन। तो youth is the golden season of life, तो इसी को यहाँ पे बोला गया है यूथ, ठीक है, यूथ, ठीक है। तो जो यूथ है वो गोल्डन सीजन है लाइफ का। If we lose this time, अगर हमने इस टाइम को लूज कर दिया, जाने दिया, we will have to repent the whole our life. Repent यानी कि उसके बाद हमें अपनी पूरी लाइफ पछताना पड़ेगा, ठीक है। अगर हमने समय का यूज सही तरीके से नहीं किया तो हमें पूरी लाइफ पछताना ही पड़ेगा। रिपेंट का मतलब होता है पछताना, ठीक है। तो ये मतलब था इस पैराग्राफ का, ठीक है। अब यहां पर आपके सामने क्वेश्चन है, देखिए कि क्या पूछा गया है। सबसे पहले who spoils a man life, हम खुद अपने लाइफ को स्पॉइल करते हैं, यानी कि man himself, option number C. आगे आपके पास है in order to prosper in life, prosper का मतलब होता है समृद्ध, ठीक है, in order to prosper in life man should make the best use of, अगर हमें अपनी लाइफ को समृद्ध बनाना है तो हमें क्या करना चाहिए? Should make best use of time, हमें अपने समय का बेस्ट यूज करना चाहिए। देखो ये जो पैराग्राफ है ना, ये आप सभी के लिए बिल्कुल सटीक बैठता है। ठीक है, अभी आपके पास टाइम है, सही डिसीजन लो, अपने टाइम को सही तरीके से डिवाइड करो ताकि आपका जो भाग्य है, आपकी जो लाइफ है वो प्रॉस्पर बने। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन क्या था? टाइम। क्लियर है? आगे आपके पास है question number 28, if we are not careful in early life, अगर हम अपनी अर्ली लाइफ में केयरफुल नहीं होंगे, in later life we will suffer from a sense of, अगर हम अपनी पहली वाली लाइफ से, यानी कि जो ये यूथ सीजन है, अगर हम इस सीजन में केयरफुल नहीं बनेंगे तो हमें बची हुई जिंदगी में किससे गुजरना पड़ेगा? भारी नुकसान से गुजरना पड़ेगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? तो पैसेज को इस प्रकार से सॉल्व किया जाता है। ठीक है, चले आगे। चलिए आगे आपके पास है, in each of the questions a sentence with one or more blanks has been given, from the given option fill up the blanks to make the sentence. अच्छा ठीक है जी, आपको यानी कि यहाँ पे फिल करने हैं ये, ताकि एक कंप्लीट जो है वो सेंटेंस बने और मीनिंगफुल सेंटेंस बने। ठीक है जी, अब देखो आपके सामने यहाँ पर मैं रूल्स इंप्लीमेंट करूंगा। ठीक है, और यही रूल्स जो है वो आपकी इंग्लिश ग्रामर को स्ट्रॉन्ग करते हैं। अब देखो, अगर आपको इंग्लिश ग्रामर में कमांड बनानी है ना सर, तो इसके लिए रूल्स चलो ठीक है, ये आपको अपने माइंड में रखने हैं, लेकिन रूल्स कभी खत्म नहीं होते, कोई ना कोई रूल्स आपको एक्स्ट्रा पता लगता ही रहता है। लेकिन पहले वाले रूल कैसे अपने माइंड में बिठाने हैं, ये सबसे बड़ी चुनौती होती है इंग्लिश ग्रामर को सीखने के लिए, कि जो रूल्स है उनको हमने अपने माइंड में कैसे बिठाना है, ये सबसे बड़ी चुनौती होती है। क्लियर है? चलिए, अगर आपको प्रॉपर तरीके से इंग्लिश ग्रामर पे पकड़ बनानी है, अगर आपकी इंग्लिश ग्रामर सही नहीं है तो आप हमारे कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं, Gradeup Study प्लस। ठीक है, वहां पर हमने इंग्लिश पे मैक्सिमम फोकस इसलिए किया है क्योंकि जब हमने यूट्यूब में फ्री पढ़ाया था, ठीक है, लास्ट में हमने यूट्यूब में फ्री पढ़ाया था पुलिस के लिए, फ्री क्रैश कोर्स 6 मंथ तक हमने फ्री चलाया था यूट्यूब पे।
ठीक है, तो वहां पर मुझे काफी सारे मैसेजेस आए कि सर इंग्लिश करवाइए, लेकिन इंग्लिश करने के लिए सर बहुत कुछ करना पड़ता है। ठीक है, इंग्लिश के लिए इसीलिए मैंने इस कोर्स में इंग्लिश को बहुत ही बेहतर तरीके से ऐड किया है। इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना हम अपनी ही प्रैक्टिस बुक लेके आए ताकि बच्चों को और आसानी हो जाए इंग्लिश सीखने में। और अगर एक बार आपने इंग्लिश सीख ली, अगर एक बार आपका हाथ इंग्लिश पे बन गया, तो ये क्वेश्चन आपके लिए कुछ भी नहीं है। ऑटोमेटिकली यहां पर जो रूल्स हैं वो इंप्लीमेंट होंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 29 है, there were dash viewers than expected. अब देखो यहां पर ना कंपैरिजन किया जा रहा है, पहले उसने कुछ एक्सपेक्ट किया था, यहां पर उसने कुछ एक्सपेक्ट किया था। मान लेते हैं कि यहां पर कोई शो है, ठीक है, यहां पर मैंने बुलाया दिलजीत दोसांझ को, ठीक है, और जितना मैंने सोचा हुआ था कि यहां पर कम से कम 1000 व्यूअर्स आएंगे, ये मैंने एक्सपेक्ट कर लिया, लेकिन मेरी एक्सपेक्टेशन से कम व्यूअर्स आए, मेरी एक्सपेक्टेशन से कम व्यूअर्स आए। तो यहां पर कंपैरिजन किया जा रहा है इन दोनों में, जो मैंने एक्सपेक्ट किया और जो रियलिटी में यहां पर पहुंच पाए, यानी कि यहां पर कंपैरिजन डिग्री, यानी कि यहां पर कंपेयर वाला कुछ लगना चाहिए, और लगेगा भी कैसा, लेस वाला, कम वाला। ठीक है, अब यहां पर देखिए ऑप्शंस की तरफ, मैनी, सबसे पहले मैनी को बाहर निकालो, क्योंकि यहां पर सेंस बन रही है कम की, कम आए हैं, हमारी एक्सपेक्टेशन से कम लोग आए हैं। ठीक है जी, मैनी बाहर निकालो। अब देखो लेसर तो वर्ड होता ही नहीं है, लेस है ना, अगर आपको लेस का कंपैरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री बनाना है तो लेस लीस्ट लीस्ट होता है, लेस लीस्ट लीस्ट। ठीक है, तो ये है, तो यहां पर लेस भी नहीं होगा। इसके पीछे का रीजन ये है, जो लेस है ये हम यूज करते हैं अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल नाउन्स के लिए। ठीक है, लेकिन यहां पर व्यूअर्स की बात की जा रही है, लेकिन हम व्यूअर्स को काउंट कर सकते हैं, इसका मतलब ये एक काउंटेबल नाउन है। तो लेसर तो ऑलरेडी बाहर है, लेस इसलिए बाहर हो जाएगा क्योंकि ये एक काउंटेबल नाउन है, और लेस हमेशा यूज होता है अनकाउंटेबल नाउन के लिए। तो बचा क्या, फ्यूअर।
ठीक है, और ये एक कंपैरेटिव डिग्री भी है, फ्यू फ्यूर, तो यहां पर क्या आएगा, फ्यूर आएगा, क्योंकि फ्यूर हम हमेशा काउंटेबल नाउन के लिए यूज करते हैं। ठीक है जी, तो ये रूल आपका यहां पे इंप्लीमेंट होना था। आगे चलते हैं, आगे आपके पास है can you bring me dash books I left in the garden. अब यहां पर जो खेल है वो सारा का सारा एडजेक्टिव का है, एडजेक्टिव का। ठीक है, ये एक डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव का क्वेश्चन है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव का क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहां पे क्या लिखा हुआ है, can you bring me dash books I left in the garden. क्या तुम मुझे वो वाली बुक दे सकते हो जो मैंने गार्डन में छोड़ दी थी। तो वो बुक की बात कर रहा हूं, वो वाली अगर यहां पे होती तो दिस, मेरे यहां पे होती तो दैट, वहां पे है, कहां पे, गार्डन में, तो गार्डन यानी कि वहां पे, तो वहां पर हम दोज यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the fertility of land is barely sufficient to dash 12 people to the acre. अब यहां पर बात की जा रही है कि यहां पर जो जमीन है इसकी जो फर्टिलिटी है वो बड़ी मुश्किल से, बेयरली, और ये भी एक रूल है, ठीक है, स्कार्सली, बेयरली, इनके आगे हमेशा टू लगता है जो कि यहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है, ये भी एक रूल है। बड़ी मुश्किल से ही 12 लोगों का जीवन व्यापन, जीवन व्यापन तो सस्टेन, सस्टेन का मतलब होता है व्यापन करना, जीवन व्यापन करना, जीवन व्यापन करना। बड़ी मुश्किल से ही 12 लोगों का जीवन व्यापन हो सकता है। ठीक है जी, तो सस्टेन होगा। आगे चलते हैं, what dash most is the positive attitude of the people, what matter. अब देखो यहां पर ना ये एक मतलब बनाता है, मीनिंग बनाता है ये व्हाट मैटर। व्हाट मैटर का मतलब होता है क्या मायने रखता है, क्या मायने रखता है। ठीक है, यहां पर बोला जा रहा है कि लोगों का पॉजिटिव एटीट्यूड क्या मायने रखता है, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है यहां पे। यहां से आपको पता लगाना था ये कि लोगों का पॉजिटिव एटीट्यूड क्या मायने रखता है, व्हाट मैटर्स। ठीक है, तो इसलिए यहां पे option number C is the correct answer. आगे चलते हैं, आगे आपके पास है the incident has dash severe damage to the dash of the employees. इसी इंसिडेंट से कॉज्ड मेरे एम्प्लॉयज के मोराल को काफी नुकसान हुआ है। इसी इंसिडेंट से मेरे एम्प्लॉयज के मोराल पे काफी डैमेज हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर option number C is the correct answer होना था। ठीक है, क्योंकि बाकी तो फिट बैठ नहीं रहा, सिर्फ यही बैठेगा। आगे चलते हैं, fill in the blanks with appropriate correct conjunction. ठीक है जी, कंजंक्शन आपको यहाँ पे लगानी है। ठीक है, question number 34, we are living on Wednesday dash और नॉट इट अरेंज। अब देखो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है ना, ये आपका है कोरिलेटिव कंजंक्शन का, कोरिलेटिव कंजंक्शन का। ठीक है, और कोरिलेटिव कंजंक्शन में कौन-कौन से आते हैं, जैसे कि either or, neither nor, not only but also, ये आपको पता है। लेकिन एक ऐसा है जो कि मैक्सिमम स्टूडेंट छोड़ देते हैं, वेदर और, ये भी एक कोरिलेटेड कंजंक्शन है। ठीक है, तो यहां पर और लगा हुआ है, तो बाकी किसी के साथ भी और नहीं लगता, सिर्फ वेदर के साथ लगता है। जिसने पढ़ा होगा वो डायरेक्टली यहाँ पे इसको सही करके आता। ठीक है, आगे चलते हैं। Pay attention to your work dash you will not make mistake. अब मुझे यहाँ पे पता है कि सो दैट हम हमेशा रीजन देने के लिए यूज करते हैं। कैसे? जब भी हम स्कूल में एप्लीकेशन लिखते थे कि I am ill so that I can not come to school लिखते थे ना, तो I am इल आपने रीजन दिया किस चीज का कि मैं स्कूल नहीं आ सकता, तो रीजन देने के लिए हम सो दैट का यूज करते हैं, so that I can not come to school. तो यहां पर भी वही बात की जा रही है, pay attention to your work, अपने काम पे ध्यान दो ताकि आपसे कोई मिस्टेक ना हो। ठीक है, तो सो दैट आपका यहां पे आएगा। इफ आपका यहां पे आ ही नहीं सकता, क्योंकि इफ का मतलब होता है अगर, क्या मतलब होता है अगर। ठीक है, यहां पर नोट लिखा हुआ है, पहले से सेंटेंस नेगेटिव है, अनलेस आएगा नहीं। ठीक है, ये तो वैसे नहीं आएगा, मतलब नहीं बन रहा यहाँ पे। क्लियर है, चलें आगे। नेक्स्ट आपके पास है fill in the blanks with appropriate word. पूरा पेपर ही यहाँ पे इन्होंने फिल इन द ब्लैंक्स से भर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the football team travelled dash train. अब देखो यहाँ पर ना सीधा आपका आंसर होगा बाय ट्रेन, कोई इतना है नहीं। अगर ट्रेन की जगह पे मैं बाइक लिख दूं तब मुझे आप यहाँ पे बताओ कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो क्वेश्चन नंबर 36 का आपने आंसर बताना है कि अगर मैं यहाँ पर ट्रेन की जगह पे बाइक लिख दूं तो आपका कौन सा ऑप्शन सही होना था इनमें से, ए, बी, सी और डी। क्लियर है? चलिए मैं आंसर का वेट करूंगा कमेंट सेक्शन में। ठीक है, question number 37, he takes much interest dash painting landscapes. अब हम किसी चीज में इंटरेस्ट लेते हैं, ठीक है, मैं पढ़ाने में इंटरेस्ट लेता हूं, तो में मतलब इन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी क्लियर है। चलिए आगे आपके पास है, यहां पर आपको वर्ब लगानी है जो सही होगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 38 क्या है, Ravi has been dash, has been, यहां पर हैज बीन मतलब परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस की बात की जा रही है यहाँ पे, और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में जो भी हम वर्ब लगाते हैं वो आईएनजी के फॉर्म में होनी चाहिए, तो आईएनजी के फॉर्म में option number B correct answer है, बी। ठीक है, ये वाला क्लियर है। चले आगे, आगे आपके पास है what dash you busy yesterday. ठीक है जी, इंटेरोगेटिव है, कोई बात नहीं। येस्टरडे लिखा हुआ है मतलब पास्ट की बात की जा रही है। यहां पर सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है। अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी आपकी सिंगुलर होनी चाहिए थी, लेकिन यहां पर वर्ब की सेकंड फॉर्म चलेगी क्योंकि यहां पर पास्ट की बात की जा रही है। ठीक है, और यहां पर कोई भी हेल्पिंग वर्ब नहीं है। इसका मतलब ऐसा कौन सा टेंस है जहां पर हेल्पिंग वर्ब भी नहीं है और वो पास्ट में भी जाए, तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। क्लियर है, तो सेकंड फॉर्म आपको यूज करनी है, कीप केप्ट केप्ट, तो kept, option number C. Clear है, ठीक है ना। चलें आगे, यहां पर बात की जा रही है कि his first failure did not dash him from making another attempt, यानी कि उसका जो पहला अटेम्प्ट है वो उसको नहीं रोक सकता बाकी अटेम्प्ट देने में। ठीक है, तो यहां पर रोकने की बात की जा रही है। ठीक है, तो डिटर का मतलब होता है रोकना, रोकना। ठीक है, स्टॉप का मतलब भी होता है, लेकिन होल्ड का मतलब भी होता है, चेक का मतलब नहीं होता। होल्ड मतलब रोकना, स्टॉप का मतलब रोकना, लेकिन यहां पर जो सही सेंस बनेगी वो बनेगी डिटर की। His first failure did not deter him from making another attempt. ठीक है, तो option number A is the correct answer. ठीक है जी, चले आगे। आगे आपको यहां पर वन वर्ड बताना है, ए डेकोरेटिव हैंड राइटिंग, तो कैलीग्राफी, ये मैंने आपको ऑलरेडी करवाया हुआ है यूट्यूब पे। आगे चलते हैं, flat metal plate fixed on a wall as an ornament. Ornament मतलब होता है कि आभूषण, तो यहां पर ऑप्शन नंबर डी प्लेक, ये आपका सही होगा। आगे चलते हैं, choose the word with spelling. अब देखो यहां पर ये क्वेश्चन जो है ये रिपीट हो गया था 2015 वाला। सेम मैंने पहली बार कोई एग्जाम देखा है कि पिछले साल का कोई क्वेश्चन इस साल भी आया हुआ है। ठीक है, तो कॉन्फिडेंशियल हमने कल भी पढ़ा था और आज भी है, कॉन्फिडेंशियल TIAL।
ठीक है, इसका देख लेते हैं परनीशियस। तो pernicious C I O U S, C I O U S, यहां से एंडिंग होनी चाहिए, C I O U S, C I O U S, ये है सही। ठीक है, आगे चलते हैं। ऑपोजिट मीनिंग यानी कि एंटोनियम्स। तो बोदर्ड, बोदर्ड का मतलब होता है एक हिसाब से मान के चलो परेशान होना, परेशान। ठीक है, परेशान होना मतलब बड़ा परेशान है, बड़ा वो है उसको, ठीक है, बड़ा परेशान है। तो परेशान मतलब इसका उल्टा क्या होगा, शांत, यानी कि काम। ठीक है, आगे आपके पास है डी अनाउंस। डी अनाउंस का मतलब होता है कि किसी पे जो है वो ये बोलना है कि हाँ भी इसी ने किया है, आरोप लगाना, मतलब सीधा मतलब है इसका आरोप लगाना। ठीक है, तो इसका उल्टा क्या होगा, अपनी गलती मानना, यानी कि एक्सेप्ट करना। तो option number A is the correct answer. चले आगे, आगे आपके पास है क्वेश्चन नंबर 47, स्टंड। स्टंड यानी कि एकदम स्टंड रह जाना, चौकन्ना रह जाना, भौचक्का रह जाना। ठीक है, चौकन्ना नहीं होगा लेकिन भौचक्का रह जाना, भौचक्का यानी कि सरप्राइज्ड रहना। ठीक है, सरप्राइज्ड हो जाना। तो ये सिमिलर मीनिंग पूछा हुआ है यहाँ पे। ठीक है, सेम मीनिंग आपको बताना था। स्टंड मतलब समझ गए ना, सरप्राइज्ड। आगे आपके पास है गैलेंट्री। गैलेंट्री का मतलब होता है बहादुर, बहादुर। ठीक है, और अगर इसका एंटोनिम पूछा होता तो इसका होना था कॉवर्डिस यानी कि कायर। लेकिन यहाँ पे मोस्ट सिमिलर मीनिंग यानी कि सेम मतलब बहादुर का बहादुर, तो इसका सही होगा वेलर। ठीक है, क्लियर है, चले आगे। आगे आपके पास है प्रोवर्ब। देखो प्रोवर्ब हर बार पूछी जा रही है, तो इस बार भी आपको प्रोवर्ब पढ़ के जाना है। मैंने आपको लिस्ट दे दी हुई है लास्ट की वीडियो में, ठीक है, उसके अलावा भी आप पढ़ सकते हो, लेकिन वो आपको पढ़नी ही पढ़नी है। क्लियर है, चलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, बर्ड्स ऑफ ए फेदर। तो ये आपको कंप्लीट करना है। अब जिसने इस प्रोवर्ब को पढ़ा होगा वो इसको कंप्लीट कर देगा, फ्लॉक टुगेदर। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे आपके पास है यहां पर इडियम फ्रेजेस। ठीक है, तो डोंकी ईयर्स, तो डोंकी ईयर्स का मतलब होता है लॉन्ग टाइम। ठीक है, अ लॉन्ग टाइम, ये मैंने आपको पढ़ाया हुआ है यूट्यूब में। क्लियर है, तो मेन बात यही है कि इस एग्जाम की तैयारी आप किस प्रकार करोगे, क्योंकि यहां पर इंग्लिश जो है वो 25% हिस्सा ले रही है। ठीक है, हिंदी को मैं मानता हूं ठीक है कर लेते हैं, सभी बच्चे कर लेते हैं, लेकिन हाथ तंग होता है बच्चों का इंग्लिश और मैथमेटिक्स में। ठीक है, और जिस बच्चे का इंग्लिश और मैथमेटिक्स स्ट्रोंग है वो इस एग्जाम को निकाल लेगा, क्योंकि हिंदी और जीके बड़े लोग कर लेते हैं, उसमें कोई चक्कर नहीं है, लेकिन जिसमें बाकी लोग वीक है, अगर वही सेक्शन आप अपना स्ट्रोंग कर लेते हो तो आपको खुद पता है ना, फिर खुद समझदार हो आप कि कौन हावी होगा फिर बाद में, ठीक है। तो अगर आपको कंप्लीट इसका सिलेबस कवर करना है, ठीक है, सही तरीके से सिस्टमेटिकली, तो आप हमारे Gradeup Study प्लस कोर्स में जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन का, या फिर आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। सर्च आपको करना है गूगल प्ले स्टोर में Gradeup Study, वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। वहां पर आपको रजिस्टर करके इनरोल करना है Gradeup Study प्लस में, ठीक है। चलिए जी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।